यूनिवर्सिटी व कॉलेज के BA B S C B com के स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की गई है। सरकार की ओर से बहुत बड़ा ऐलान किया गया है, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सी यूनिवर्सिटी पे ये ऐलान हुआ है, कौन सी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए अभी फ़ायदेमंद है। बाकी मैं आपको बता दूँ, ये एक यूनिवर्सिटी ने अभी अनाउंसमेंट की है। धीरे धीरे ये जो अनाउंसमेंट है या फिर फैसला जो लिया गया है, ये सभी यूनिवर्सिटी लेंगी, आज नहीं तो कल, ये तय है। लेकिन अभी एक यूनिवर्सिटी ने लिए। पहले पूरा मामला समझ लेते हैं कि है क्या ये फैसला बड़ा। तो चलिए, जो भी हमारे B A B S C B com के फाइनल फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट हैं, यानी कि बी ए थर्ड ईयर वाले स्टूडेंट या फिर बी एस सी या फिर बी कॉम वाले, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या होता था कि B A B S C B com के थर्ड ईयर में जब जाते थे, यानी कि आप लोग इस समय तो सेमेस्टर चल रहा है, हालांकि अगर वार्षिक वाले भी हैं तो थर्ड ईयर और सेमेस्टर वाले हैं तो सिक्स सेमेस्टर, ठीक है। तो आप किसी कारणवश मान लीजिए किसी एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाते हैं, किसी एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाते हैं, मान लीजिए एक परीक्षा, मान लीजिए आपका हिंदी सोशोलॉजी था तो आप किसी सब्जेक्ट में फ़ेल हो गए या फिर कोई पेपर आप नहीं दे पाए हैं, तो फिर आप लोगों के लिए बहुत समस्या आती थी, क्योंकि आप भाई जब फाइनल ईयर में आप फेल हो जाएंगे तो आपकी डिग्री जो है वो कंप्लीट नहीं होगी, आपको इंतज़ार करना पड़ेगा दोबारा फिर फिर जब एक साल बाद या फिर छः महीने बाद जब आप सभी की परीक्षाएँ होंगी तो आप फिर परीक्षा देंगे तो आप सभी का रिज़ल्ट आएगा, अगर उसमें पास हो गए तो फिर आपका डिग्री मिलेगी। यानी कि इस तरह आपको एक साल का इंतज़ार करना पड़ता था, ठीक है। लेकिन अब बहुत बड़ा ऐलान किया गया है कि जो भी B A B S C B com के फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट अगर मान लीजिए कि फेल हो जाते हैं लास्ट ईयर में, ठीक है, तो जिस भी सब्जेक्ट में वो फेल हो जाते हैं तो उनको बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वी वो स्टूडेंट उसी वर्ष जब भी परीक्षाएं समाप्त होती हैं, समाप्त होने के बाद जब रिजल्ट आता है तो रिजल्ट में वो फेल होते हैं, तो फेल जब हो जाते हैं तो वो उनके लिए ये अनाउंसमेंट है कि वो उसी वर्ष, मतलब कि जब रिजल्ट आता है उसके पंद्रह से बीस दिन या फिर एक महीने का अंतराल ही परीक्षा दोबारा दे सकते हैं और परीक्षा जिस भी सब्जेक्ट में फेल हो गए हैं तो उसकी दोबारा परीक्षा देकर वो फिर से पास हो सकते हैं, उनको एक साल का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। नहीं इस तरह आप फेल हो गए तो एक साल का इंतज़ार करिए, दोबारा जब फिर परीक्षाएं होंगी एक साल बाद थर्ड ईयर वाले की तो उनके साथ फिर आप परीक्षाएँ देंगे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, फेल हो गए हैं तो दो तीन एक महीने महीने डेढ़ महीने के अंदर ही आप सभी की पुनः से उस सब्जेक्ट की परीक्षाएँ करा ली जाएंगे और आप उसी वर्ष पास हो जाएंगे। तो ये बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की गई है और ये जो अनाउंसमेंट की है वो की है बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी ने, जिसका नाम है कानपुर यूनिवर्सिटी। कानपुर यूनिवर्सिटी ने कहा कि फेल हुए सभी स्टूडेंट के लिए स्पेशल बैक पेपर एग्जाम कराए जाएंगे, जिससे लाखों स्टूडेंट के फ़ायदा होगा। हालांकि इस यूनिवर्सिटी में तो पैंतीस हज़ार छात्रों का फ़ायदा होगा, लेकिन अब अन्य यूनिवर्सिटी के बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो बेचारे फेल हो जाते हैं तो उनको फेल हो जाने के बाद एक साल का इंतज़ार करना पड़ता है, फिर उनका पूरा साल बेकार जाता है। तो इस वजह से ये बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की गई है। ये पूरा जो जानकारी है यहाँ पर बहुत बाकायदा लिखा गया है, तो इसको मैं Telegram व्हाट्सएप पे सेंड कर दूंगा, तो बाकायदा आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये सभी यूनिवर्सिटी में इंप्लीमेंट होने वाला है जल्दी। बाकी इसी तरह की अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती रहेंगी। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।